हम बाबर को नहीं मानते। बाबर तीर तलवार और भाला लेकर हमारे देश में आया था, इसलिए वो हमारा आइडियल हो ही नहीं सकता। हम गरीब नवाज को मानने वाले लोग हैं, नबी को मानने वाले लोग हैं। सरकार ने हमें 5 एकड़ ज़मीन दी थी, कुछ ज़मीन हमने खरीदी है और कुल 11 एकड़ ज़मीन में यह प्रोजेक्ट यानी कि यह मस्जिद बनेगा। यह बातें मैं नहीं बोल रहा, बल्कि भाजपा नेता हाजी अराफत शेख ने यह बात कही है, जो ayodhya मस्जिद विकास समिति के चेयरमैन भी बनाए गए हैं। अब आगे बढ़ने से पहले नमस्कार, जय हिंद, मैं हूं VikasGoswami और आप InsideBharatTV देख रहे हैं। तारीख 22 जनवरी 2024 रामलला के विशालकाय भव्य rammandir का उद्घाटन होगा और उसके बाद भव्य rammandir के समकक्ष भारत की सबसे बड़ी मस्जिद भी बनाई जाएगी। अब मामले को पूरे विस्तार से समझते हैं। दरअसल ayodhya में 22 जनवरी 2024 को rammandir का लोकार्पण होना है। इसी बीच ayodhya में मस्जिद की नींव रखने की भी खबर सामने आई है। रमजान से पहले मस्जिद की नींव रखी जाएगी। यहाँ पहली नमाज मक्का के इमाम अब्दुल रहमान अल सुदैस पढ़ेंगे। एक निजी अखबार के मुताबिक भाजपा नेता हाजी अराफत शेख ने शुक्रवार को यह जानकारी दी। हाजी अराफत शेख को मस्जिद विकास समिति का चेयरमैन बनाया गया। उन्होंने बताया कि मोहम्मद पैगंबर के नाम पर मस्जिद का नाम मोहम्मद बिन अब्दुल्ला रखा जाएगा, जैसा कि पहले नाम babrimasjid था। अराफत शेख ने बताया कि ayodhya से करीब 25 किलोमीटर दूर बनने वाली मस्जिद भारत की सबसे बड़ी मस्जिद होगी। इसमें 21 फीट ऊंची और 36 फीट चौड़ी दुनिया की सबसे बड़ी कुरान रखी जाएगी, जो 18-18 फीट पर खुलेगी। कमेटी के चेयरमैन ने कहा, हम बाबर को नहीं मानते। बाबर तीर तलवार और भाला लेकर हमारे देश में आया था, इसलिए वो हमारा आइडियल किसी भी कीमत पर नहीं हो सकता। हम गरीब नवाज को मानने वाले लोग हैं, हम नबी को मानने वाले लोग हैं। सरकार ने हमें 5 एकड़ ज़मीन दी थी, कुछ ज़मीन हमने खरीदी है और कुल 11 एकड़ ज़मीन में यह प्रोजेक्ट यानी कि यह मस्जिद बनेगा। मस्जिद परिसर में कैंसर हॉस्पिटल बनेगा, जहां हर धर्म हर मजहब के लोगों का मुफ्त में इलाज करेंगे, जिससे देश में मोहब्बत का पैगाम जाएगा। स्कूल, म्यूजियम, लाइब्रेरी बनेगी। यहाँ वेज किचन बनेगा, जो यहाँ आने वाले लोगों को मुफ्त खाना खिलाएगा। यहाँ इंजीनियरिंग कॉलेज, मेडिकल, डेंटल जैसे 5 कॉलेज बनेंगे। यहाँ दुबई से बड़ा एक्वेरियम बनेगा। अराफत शेख ने बताया कि भारत साधुओं का, संतों का देश है, पीरों का देश है, गरीब नवाज का देश है। फरवरी के बाद एक अच्छा दिन देखकर रमजान से पहले हमारे पीर उसकी नींव रखेंगे। इसके लिए मुंबई से ईंट भेजी जाएगी। 5 या 6 साल में जब यह प्रोजेक्ट तैयार हो जाएगा, तब वहां पहली नमाज के लिए हम इमाम हरम को बुलाएंगे। कमेटी के अध्यक्ष ने कहा कि मस्जिद बनाने के लिए सरकार से एक भी रुपया नहीं लिया गया है। हम खुद की वेबसाइट बना रहे हैं, जिसके अंदर QR code होगा, जिसके जरिए आप दान कर सकेंगे। जैसे ही आप पेमेंट करेंगे तुरंत आपको मैसेज आएगा कि मस्जिद निर्माण में आप अपना योगदान देने के लिए धन्यवाद। वेबसाइट के जरिए लोगों के पास चुनने का विकल्प होगा कि वह मस्जिद के लिए दान देना चाहते हैं या फिर कैंसर हॉस्पिटल के लिए या फिर कॉलेज बनाने में अपना योगदान देना चाहते हैं। मस्जिद का स्ट्रक्चर ताजमहल से भी खूबसूरत नजर आएगा, ऐसा उनका दावा है। मस्जिद में बड़े बड़े फव्वारे लगाए जाएंगे जो शाम होते ही चलने लगेंगे। इसके साथ ही नमाज शुरू होगी। यह नज़ारा देखने में भव्य होगा और यहाँ हर धर्म के लोगों के आने की अनुमति होगी। अब सवाल यह है कि कौन है अब्दुल रहमान अल सुदैस। अब्दुल रहमान अल सुदैस का जन्म 1961 में अरब के कासिम शहर में हुआ था। उनकी शुरुआती पढ़ाई Al Muthana bin Harith elementary school में हुई। 1979 में उन्होंने अपना ग्रेजुएशन पूरा किया और अल सुदैस ने सिर्फ 12 साल की उम्र में ही कुरान याद कर ली थी। बहुत बड़ी बात है ये। सुप्रीम कोर्ट ने राम जन्मभूमि विवाद पर फैसला सुनाते हुए यूपी सरकार को आदेश दिया था कि वह मुस्लिम पक्ष को धन्नीपुर में मस्जिद बनाने के लिए 5 एकड़ जमीन दे। 5 फरवरी को ayodhya में rammandir निर्माण के लिए श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट का गठन किया गया था। उसी दिन uttarpradesh सरकार ने ayodhya के रौनाही में धन्नीपुर गांव में सुन्नी वक्फ बोर्ड को मस्जिद के लिए 5 एकड़ जमीन आवंटित की थी। बोर्ड ने सरकार की ओर से दी गई 5 एकड़ जमीन को स्वीकार किया। अक्टूबर में ayodhya विकास प्राधिकरण की एक बैठक हुई जिसमें धन्नीपुर गांव में मस्जिद के लेआउट को मंजूरी मिली। फिर मस्जिद के लेआउट को सुन्नी सेंट्रल बोर्ड वक्फ बोर्ड को दिखाया गया, जिसके बाद से ये सारी प्रक्रिया शुरू हुई। अब बाकी इस बात को लेकर थोड़ी बहुत कंट्रोवर्सी भी, जैसा कि आप जानते हैं कि हर क्षेत्र में, हर समाज में, हर धर्म में अच्छे और बुरे दोनों लोग होते हैं। तो अब इस चीज़ को लेकर कंट्रोवर्सी भी शुरू है। कुछ लोग का यह मानना है कि ayodhya में सिर्फ भव्य rammandir ही बनना चाहिए, मस्जिद की क्या आवश्यकता है। और वहीं सरकार का ये, चूँकि हिंदू और मुस्लिम, यह देश जितना हिंदुओं का है उतना मुसलमानों का भी है, और यह देश संविधान से चलता है, न्याय प्रक्रिया के हिसाब से चलता है, न्यायालय के हिसाब से चलता है, माननीय सुप्रीम कोर्ट के हिसाब से चलता है। और माननीय सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला था कि rammandir बने, जहां रामलला का जन्म हुआ था वहीं पर rammandir बनना चाहिए। लेकिन उसके साथ साथ मुस्लिम समुदाय के लोगों की भावनाओं को समझते हुए, उन भावनाओं का आदर करते हुए मस्जिद, भव्य मस्जिद बनाने के लिए भी जो है प्रस्ताव रखा गया था और सरकार ने उसके लिए 5 एकड़ जमीन दी। बाकी इस पूरे मामले पर, इस पूरे प्रकरण पर आपका क्या मानना है, आपकी क्या राय है, आपका क्या मत है, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अपना खूब ख्याल रखिए। जय हिंद।